हेलो बच्चों, आज हम देखते हैं दो बेसिक से कन्वर्जन methanol को Ethanol में और Ethanol को methanol में कैसे कन्वर्ट करते हैं। ठीक है, तो देखिए सबसे पहले ये क्या है आपका C S three O H methanol है, और इस methanol को आप मेथिल क्लोराइड में कन्वर्ट कर सकते हैं। ठीक है, मेथिल ये हो गया आपका क्लोराइड, इसको आप पी सी एल फाइव के अलावा और किसी चीज़ से कन्वर्ट कर सकते हो। आगे देखते हैं आगे क्या करना है। इसकी रिएक्शन के सी एन से कराते हैं, तो के सी एन से कराओगे तो क्या बन जाएगा C S three C N. ठीक है, C S three C N से इसलिए कराइए क्योंकि methanol में एक कार्बन है, Ethanol में दो कार्बन चाहिएंगे, ये एक्स्ट्रा कार्बन लाने के लिए अपन ये काम करते हैं। ठीक है, आगे देखिएगा इसकी रिएक्शन आप किसके कराओगे, L I L H four से। L I L H four से इसका रिडक्शन कराओगे तो ये क्या करेगा, इसको प्राइमरी एमीन में कन्वर्ट कर देगा। देखो एक एक्स्ट्रा कार्बन आ गया आपका एन एच टू, ये प्राइमरी एमीन हो गई। अब इस प्राइमरी एमीन का आप क्या करोगे, एच एन ओ टू के साथ रिएक्ट करा दोगे। ये डाइएजोटीकरण रिएक्शन है, ये क्या कर देती है, इसको एल्कोहल में कन्वर्ट कर देगी। प्राइमरी एमीन जो एन एच टू होता है उसको ओ एच में कन्वर्ट कर देता है एच एन ओ टू। ठीक है, ये तो गया आपका methanol से Ethanol, ये methanol है और ये आपका Ethanol है। इसको अपन रिवर्स यहाँ ले जा सकते हैं, वो भी देखते हैं जरा। जो Ethanol होता है वो क्या है आपका C S three C H two O H ethanol, ये Ethanol है। तो सबसे पहले क्या करना है अपन को, एक कार्बन ये हटाना है बस, और बन जाएगा आपका methanol. तो इसके लिए क्या क्या करना पड़ेगा, तो देखो सबसे पहले इसका ऑक्सीडेशन करते हैं। ऑक्सीडेशन आप कई मेथड हैं आपके पास, K two C R two O seven है ना, पोटेशियम डाइक्रोमेट, और आप इसके इसकी प्रेजेंस में क्या ले सकते हो, एच प्लस और C R O three Jones reagent ले सकते हो, या एन सी आर टी में गिवन है एज इट इज़। तो आप इसका क्या कर दिया, आपने इसका ऑक्सीडेशन कर दिया और ये एथेनोइक एसिड में कन्वर्ट हो गया। एथेनोइक एसिड में कन्वर्ट होने के बाद में अपन इसकी रिएक्शन किसके साथ कराते हैं, इसकी रिएक्शन अपन अमोनिया के साथ हीट कराते हैं। इसको किसके साथ कराएंगे, अमोनिया के साथ हीट कराएंगे। अमोनिया के साथ हीट कराने पर ये अमाइड में कन्वर्ट हो जाएगा, C S three C double bond O N H two, ये एमाइड में कन्वर्ट हो गया। अब इस एमाइड की रिएक्शन आप किसके साथ कराते हो, बी आर टू और के ओ एच के साथ। बी आर टू और किसके साथ कराओगे, के ओ एच के साथ, या एन ए ओ एच के साथ करा सकते हो। ये हॉफमान ब्रोमाइड रिएक्शन है, नेम रिएक्शन है, हॉफमान ब्रोमाइड रिएक्शन। ये क्या करती है, ये आपकी एक कम कार्बन वाला क्या करती है, प्राइमरी एमीन बना देती है। यहाँ से ये सी ओ निकल जाता है, यहाँ K two C O three form में निकल जाएगा ये। और आगे अगर अपन बात करें तो ये रिएक्शन तो अपन ने पहले वाले में भी देखी थी कि प्राइमरी एमीन से अगर अल्कोहल बनाना था तो एच एन ओ टू के साथ रिएक्शन करा दो। एच एन ओ टू ना देकर आप यहाँ पर सकते हो N A N O two plus H C L लिख सकते हो।
तो इसका क्या हो जाएगा, C H three O H. इस तरह से अपन ने क्या कर दिया, Ethanol से methanol भी बना दिया। Ethanol का ऑक्सीडेशन कराया, इसका फिर अमाइड बनाया एन एच थ्री के साथ हीट करके, और उसके बाद में हॉफमान ब्रोमाइड रिएक्शन कराई, और ये क्या है आपका प्राइमरी अमीन। प्राइमरी अमीन से अपन ने अल्कोहल में कन्वर्ट कर दिया एच एन ओ थ्री से। तो दोस्तों ये था दो बेसिक से कन्वर्जन आपके, ये 11th क्लास के बच्चों और 12th क्लास के बच्चों के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। ये दोनों कन्वर्जन आपको कई सारी रिएक्शन रिवाइज करा सकते हैं। ऐसे ही अपन और कन्वर्जन आपको कराएंगे। अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसको ज़रूर सब्सक्राइब करें, शेयर करें, और ये 11th और 12th दोनों क्लास के बच्चों के लिए इम्पोर्टेंट है। Thank you so much.